नमस्कार, स्वागत है आप सभी का द Indian Economist में। तो यहाँ पर हम बात करने जा रहे हैं Data Maturity Assessment Framework के बारे में। तो Ministry of Housing and Urban Affairs के तहत ये इनिशिएटिव लिया गया है भारत सरकार के द्वारा। तो इस फ्रेमवर्क का cycle 2 है उसको अभी जो, जो है लॉन्च किया गया है, जो भारत सरकार के Minister of Housing and Urban Affairs हैं मिस्टर, अ, हरदीप सिंह पुरी। तो उनके द्वारा यहाँ पर जो ये फ्रेमवर्क जारी किया गया है, इसका जो मेन मोटिव है वो है कि जो भारत में जो सिटीज शहर है, जो, अ, आम शहर है, जहाँ जो स्मार्ट सिटीज हैं, ओके, तो इनको जो है यहाँ पर एक कल्चर ऑफ डाटा हमने बनाना है, एक डाटा का कल्चर बनाना है, ओके। तो ये बनाया जाएगा under the, uh, Data Smart Cities initiative of the Smart Cities Mission. तो इसका कोर ऑब्जेक्टिव ये है कि जितने भी शहर के लोग हैं, ओके, वो एक डाटा हब बनेगा जिसको वो आसानी से जो है असेस कर सकेंगे, ओके। तो अगर जब, जब डाटे को असेस कर सकेंगे उस हिसाब से अपने फीडबैक दे सकेंगे, जिस हिसाब से जो है आने वाले समय में अलग-अलग वेरियस सेक्टर्स में जो है गवर्नमेंट अगर पॉलिसी बनाती है, कोई नया governance structure बनाती है, ओके, तो उसमें फायदा होगा, ओके, सबका फायदा होगा। तो एक शहर में जितने भी लोग रह रहे हैं तो हर एक शहर की अपनी कुछ क्वालिटी होती है, कुछ वहां पर खामियां होती हैं, तो वहां पर जो शहरी आम शहरी होते हैं उनको सब पता होता है। तो यहाँ पर जो है एक डाटा जो है तैयार किया जाएगा, कल्चर तैयार किया जाएगा, डाटा कल्चर, जिसके तहत जो है एक, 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 अ, हम कह सकते हैं कि नॉर्मल रूप में एक ऐसा माहौल तैयार किया जाएगा कि सबका एक तरह सा पार्टिसिपेशन हो जाएगा सिटी के डेवलपमेंट में। तो यहाँ पर जिस, जो इसका कोर ऑब्जेक्टिव यही है कि इस फ्रेमवर्क को इस तरीके से यहाँ पर तैयार किया जाएगा कि जितने भी, अ, जो शहरी है वो इस डाटे को जो है यहाँ पर असेस कर सकेंगे, okay, with respect to standardized framework covering aspects of enabling policies, governance structure, data management, capacity building and stakeholder engagement at the city level. तो यहाँ पर capacity building ऐसी यही होती है कि एक से दूसरे को सिखाओ, उसको आगे बढ़ाओ, ओके। तो जहां पर भी गड़बड़ी है उसका सोल्यूशन ढूंढो, उसका हल निकालें, डाटा का मैनेजमेंट कैसे करना है इसके बारे में भी यहाँ पर जो भी यहाँ पर जो है आप असेस कर सकते हो, ओके, जो भी यहाँ पर फ्रेमवर्क तैयार किया जाएगा इस मिनिस्ट्री के द्वारा। तो यहाँ पर आने वाले समय में ये एक्स-, एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि आने वाले समय में एक अच्छा रोल जो है डाटा कल्चर जो है निभाने वाला है। तो इससे क्या होगा, एक open, uh, innovation, collaboration, co creation, academic research, okay, तो इसमें मतलब वृद्धि आएगी आने वाले समय में। देखो अगर डाटा अच्छे से अवेलेबल हो ना, तो अगर कोई भी रिसर्चरिस्ट है, ठीक है, जहाँ कोई एनालिस्ट है, मतलब क-, क-, कोई भी रिसर्च करना चाहता है, आगे बढ़ना चाहता है, तो उसके बाद अ-, अगर सही डाटा है तभी तो सही तरीके से रिसर्च कर पाएगा। अगर पुराना डाटा ही खराब निकला तो उस हिसाब से वो माथा पच्ची करता रहेगा, तो फिर कहाँ पर पहुंचेगा वो। तो यहाँ पर जो भी वेरियस सेक्टर्स में डाटे की जरूरत होती है तो वहां पर ओपन असेस कर सकते हैं, ओके। तो यहाँ पर जो असेसमेंट होगी इस साइकिल की, तो यहाँ पर सिर्फ स्मार्ट सिटीज ही नहीं होंगी, और भी जो इसके अलावा जो शहर होंगे, ओके, जहां पर आबादी के हिसाब से अगर लगेगा, ओके, जैसे सपोज करो अगर 5 लाख से ज्यादा आबादी वाला शहर है तो, तो वहां पर ये जो है जो फ्रेमवर्क है इसको जो है लागू किया जाएगा। अभी फिलहाल ये एक इनिशिएटिव है, ओके, तो इसका cycle 2 जो है यहाँ पर जो है लॉन्च किया गया है भारत सरकार के द्वारा। सो यहाँ पर एक कल्चर ऑफ डाटा जो है वो यहाँ पर बनाने की कोशिश की जा रही है आम शहरों में।
सो I hope आपको लेक्चर अच्छा लगा है तो कृपया चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो, लेक्चर सुनने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।